नमस्कार, मैं कविता उनियाल, आप देख रहे हैं media today tv. रूस और तुर्की ने आखिरकार काराबाग में बने निगरानी केंद्र का उद्घाटन कर दिया है। पिछले साल अज़रबैजान और armenia में भड़के युद्ध के समाप्त होने के बाद जो समझौता हुआ था, उस समय संघर्ष विराम समझौते पर निगरानी करने के लिए निगरानी सेंटर बनाने की बात कही गई थी। पहले यहाँ रूस के सैनिक तैनात किए जाने थे, लेकिन तुर्की के दखल के बाद ये तय किया गया कि यहाँ निगरानी सेंटर में रूस और तुर्की दोनों के सैनिकों को तैनात किया जाएगा। उनमें से आज एक निगरानी केंद्र का उद्घाटन कर दिया गया। क्या है पूरा मामला, हम आपको विस्तार से बताएंगे। अगर आपको न्यूज अच्छी लगे तो न्यूज को Like करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे media today tv चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि मेरी न्यूज सबसे पहले आप तक पहुंचे। आधिकारिक तौर पर यह निगरानी केंद्र अज़रबैजान के अडगाम इलाके में खोला गया है। अज़रबैजान के रक्षा मंत्रालय ने अपने एक बयान में कहा है कि यहां तुर्की और रूस के लगभग 60 से अधिक सैनिकों को तैनात किया जाएगा। इस पर तुर्की ने कहा है कि तुर्की का एक जनरल और 38 कर्मचारी इस केंद्र में काम करेंगे। इसके साथ ही रूस के रक्षा मंत्रालय ने कहा कि यहां पर मानव रहित हवाई वाहनों के उपयोगों के साथ-साथ दूसरे माध्यमों से भी इस इलाके की निगरानी की जाएगी। इस अवसर पर अज़रबैजान में अमेरिका के राजदूत एलन लिटजलबर्गर ने अज़रबैजान को क्षेत्रीय अखंडता बहाल करने के लिए बधाई दी। इसी के साथ युद्ध के बाद अज़रबैजान के अंडर में आने वाला क्षेत्र यानी काराबाग के पुनर्निर्माण में भाग लेने के लिए अमेरिका ने मंशा जाहिर की। अमेरिका के राजदूत ने कहा कि अमेरिका कंपनियां काराबाग के पुनर्निर्माण में भाग लेने के लिए तैयार हैं। विशेष रूप से काराबाग में सड़क, पानी की व्यवस्था और दूसरी जरूरी चीजों की व्यवस्था के साथ-साथ डिजिटल और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी क्षेत्र में सहयोग करने के लिए तैयार है। लेकिन ये बात अमेरिका में बैठे armenia के हमदर्दों को राज नहीं आई। उन्होंने कहा कि हम इस बात से परेशान हैं कि अज़रबैजान में हमारे राजदूत अज़रबैजान की जीत का जश्न मना रहे हैं। इतना ही नहीं, काराबाग के पुनर्निर्माण में अमेरिकियों को शामिल कर रहे हैं। इससे पहले iran के विदेश मंत्री जवाद जरीफ भी अज़रबैजान के दौरे पर पहुंचे थे और वहां जाकर उन्होंने कहा था कि वो काराबाग में अज़रबैजान का कब्जा देखकर खुश हैं। जरीफ ने कहा कि iran अज़रबैजान के लोगों की मदद करने के लिए तैयार हैं ताकि वो जल्द से जल्द अपने घर वापस लौट सकें, जिन्हें काराबाग में armenia के कब्जे के बाद अपना घर-बार छोड़कर भागना पड़ा था। उन्होंने काराबाग के पुनर्निर्माण कार्यों में योगदान देने का प्रस्ताव रखा, जिसका अज़रबैजान ने स्वागत किया। आपको बता दें, iran की 132 किलोमीटर की सीमा अज़रबैजान के साथ लगती है। इसीलिए armenia और अज़रबैजान के बीच संघर्ष विराम को मजबूत करने के लिए iran भी अपनी भूमिका निभाना चाहता था, क्योंकि अगर इन दोनों देशों के बीच संघर्ष होता है तो इसका सीधा असर iran पर पड़ता है। हाल ही में हुए युद्ध के दौरान भी Azerbaijan और armenia की कुछ मिसाइल और रॉकेट iran की सीमा पर जा गिरते थे, जिससे iran बुरी तरह परेशान था। और आखिरकार ये युद्ध इतिहास में अज़रबैजान की जीत और armenia की हार के रूप में दर्ज हो गया। काराबाग में निगरानी केंद्रों का काम तेजी से चल रहा है ताकि आने वाले समय में इस इलाके में शांति बहाल की जा सके। अब मिलेंगे अगली खबर के साथ। आपको मेरी ये न्यूज कैसी लगी मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। शुक्रिया।